अध्याए एक जीवों का विकास प्रित्वी पर हजारों लाखों की संख्या में जीवों की प्रजातिया हैं इनमें से कुछ जीवों से हम सभी परिचित हैं कुछ के बारे में हमने सिर्फ सुना हैं कुछ ऐसे जीवों हैं जो विलुप्त हो गये हैं उनके अवशेश या जिवाशम से ही उनके होने की पुष्टि होती है इनी में से एक है डायनासौर डायनासौर का नाम आप सभी ने सुना होगा पुरे विश्व में ही नहीं हमारे देश में भी कई जगे इनके अवशेश समय समय पर मिले हैं जैसा कि जबलपूर के पास लमेटा घाट में नर्मदा घाटी में कई जगे इनका प्राकरतिक आवास रहा है। हमें प्रित्वी पर अलग अलग जगह इनके अवशेश मिल रहे है तो पता चल रहा है कि ये विवित प्रकार के थे और प्रित्वी पर लगबग 2000 लाग से 600 लाग वर्ष पुर्व इन्हें जानवरों का रास था। एक छोटे चे छोटा डायनासोर लगबग 50 सेंटी मिटर का तो बड़ा डायनासोर लगबग 40 मिटर का था। इनमें कुछ मासा हारी तो कुछ शाका हारी कोई दो पैरों पर चलने वाला तो कोई चार पैरों पर और कोई उड़ने वाला जैसे कि चित्रक्रमांग एक में दर दिशाय गया है। इस प्रकार ये सूची बहुत लंबी होती जाएगी। डाइनासोर के खत्म होते होते विशालकाय हाती जैसे स्तंधारी और अन्य जिवो की संख्या बढ़ने लगी। वर्तमान युग में डाइनासोर के युग के जिवो की कुछ प्रजातिया पाई जाती है परन्तु डाइनासोर नहीं पाई जाते। आज की समय में कुछ ऐसी प्रजातिया हैं जैसे मनुष्य और हाती जो डाइनासोर के युग में नहीं थे। जरा सोचिए ऐसा कैसे हुआ होगा? कैसे कैसे नए नए जिवो बने होंगे? या जिवो में परिवर्तन कैसे आया होगा? क्या आप जानते हैं? गिंको नामक यह पेड डाइनासोर के युग का है और हिरोशेमा में आटम बम से सब कुछ ध्वंस होने के बाद पहला पन अपने वाला सजिव यही था।